सावन महिने में भगवान शियू के साथ साथ उनके प्रियगन माने जाने वाले नाग देवता की भी पूजा अर्चना की जाती है मंगलवार को देशफर के नाग मंदीरों में भगवान नाग देवता की आरतना की गई बैटमा शेत्र में भी इस्थीत नाग मंदिरों में सुबह से ही भक्तों की भीड़ बनी रही हिंदू पंचां के अनुसार स्रावनमास के शुकलपक्ष की पंचमी तीथी को नाग पंचमी का तेवार मनाया जाता है या दिन नाग देवता की पुझा अरचना के लिए समर्पित होता है माननेता है कि नाग पंचमी के दिन नाग देवता की पुझा अरचना करने से मनोकामनाय पूरी होती है पोराणी काल से सर्प देवताओं की पुझन की परंपरा है ऐसी माननेता है कि नाक की पुझा करने से सापों के कारण होने वाला, किसी भी प्रकार का भए खत्म हो जाता ए जोतिशास्त के अनुसार नाक पंचिमी के दिन नाक दे उताओं की आराधना करने से जातकों को उनका आशिर्वत प्राप्त होता है बैटमा इंदाउर से राजेंदर सुर्यवंशी की रिपोर्ट